गुरुदेव का अमृतमय उपदेश। मेरे मन में हमेशा तड़प बनी रहती थी कि जल्दी से जल्दी मुझे दृढ़ भक्ति कैसे प्राप्त हो और मैं कैसे ईश्वर को प्राप्त करूं। मैं जब भी पूज्य बापूजी के दर्शन करने उनके निकट जाती तो बहुत बार तो ऐसा होता कि मैं भाव विभोर होके खूब रोने लगती थी। मैं गुरुदेव के समक्ष ज़्यादा कुछ बोल नहीं पाती थी, लेकिन बापूजी मेरे मन के भावों को समझ जाते और मुझे साधना की नई नई कुंजियाँ बताते थे। सन 2009 के आसपास की बात है। मैं अहमदाबाद आश्रम में पूज्य बापूजी के दर्शन करने गई। गुरुदेव व्यासपीठ पर विराजमान थे। जब मुझे गुरुदेव के समक्ष अपनी बात रखने का अवसर मिला तो मैंने गुरुदेव से कहा, बापूजी मुझे आपकी भक्ति, आपकी प्रीति दीजिए, इसके अलावा मुझे और कुछ नहीं चाहिए। मेरे पास बाहर का लौकिक वैभव खूब है, पर उससे मुझे सच्चा सुख नहीं मिलता। मुझे तो बस जो आप देना चाहते हैं वही दीजिए। गुरुदेव अपनी आंखें बंद करके ध्यानस्थ हो गए। पूरा वातावरण एकदम गंभीर एवं शांत हो गया। फिर पूज्य श्री धीर गंभीर वाणी में धीरे धीरे बोलने लगे कि जो भी तू देख रही है वह सब जागृत जगत स्वप्नवत है, सत्य नहीं है। जो सत्य है, जो दृष्टा भाव है, उसको अपने में देख। सबको सपना समझकर व्यवहार में चल और आत्मचिंतन चालू रख। ब्रह्मचिंतन में डुबकी लगा और उसी में विश्रांति पा। चलते फिरते सब व्यवहार करते हुए सबको अपने उस आत्म तत्व से दृष्टा भाव से देख, फिर चलते फिरते तेरा काम हो जाएगा। बस सबका साक्षी बनना सीख, इससे तुझे और कोई बड़ी साधना नहीं करनी पड़ेगी। घर बैठे तेरा काम बन जाएगा। गुरुदेव के ये अमृत वचन मेरे लिए आशीर्वाद थे। मैंने कहा, जी साईं। फिर बापूजी हंसते हुए बोले, खुशहाली बेटा, अब तू कितने साल की है? जी पचास साल की हूँ। तू शुरू में आती थी तब कितने साल की थी? जी करीब पाँच छः साल की। फिर पूज्य श्री ने माइक चालू किया और बोले, ये पाँच साल की बच्ची थी, अब पचास साल की हो गई। पहले बबली थी, छोटी बच्ची थी और अब दादी बन गई, फिर भी मेरी तो बच्ची ही है। इसको बच्ची से लेकर पचास साल की होने तक देखने वाला मैं दृष्टा साक्षी इसको देख रहा हूँ। इसके शरीर की अवस्था बदलती गई, लेकिन दृष्टा भाव से देखने वाला मैं ज्यों का त्यों मौजूद हूँ।
शरीर, मन, बुद्धि, चीज, वस्तुएं, परिस्थितियां सब बदलती रहती हैं, पर तुम्हारा वास्तविक मैं साक्षी चैतन्य आत्मा कभी नहीं बदलता। वह ना जन्मता है, ना मरता है, ना सुखी दुखी होता है। यह समझ लो और अनुभव कर लो। साधना की इतनी ऊंची बात इतने सरल रूप में गुरुदेव के श्रीमुख से सुनकर पंडाल में बैठे लोग साधो साधो बोल उठे। बस बापूजी से अब इतनी ही प्रार्थना है कि मुझे आपकी खूब भक्ति मिले व मैं आपके बताए हुए श्री वचनों को जीवन में उतार कर अपना मनुष्य जन्म सार्थक करूं। हरिओम। ये प्रसंग डीसा गुजरात की रहने वाली खुशहाली बहन खत्री द्वारा बताया गया था। हरिओम।
ऐसा तेरा प्यार गुरुवर भूल न पाए। ऐसा तेरा प्यार गुरुवर भूल न पाए।